तो हेलो दोस्तो असलालेकुम आप सब किसे हैं तो दोस्तो सबसे पहले तो आपको इद मुबारक और दूसरी बात हम नहाद होके तयार हो चुके हैं और अभी हमको जाना है नमास पढ़ने इद की तो अभी तो छे बज़ रहे हैं और हमें साथ बज़े की टाइम जाना है तो तो आभी हम जाएंगे इद की नमाज पढ़ने, तो दोस्तो, आज मुझे बहुत ही जादा मज़ाने वाला है, क्योंकि आज हम गाउं में जाएंगे सबके घर से मही पीने, और तो चलिए हम पहले नमाज पढ़के आते हैं, फिर चलते हैं गाउं में घुमने के लिए, तो द दा पर कुछ लोग कुछ बच्चे याएं सेवी पीने के लिए तो चलिए हम एंको कर दो कर है कि मुशन्ट कर दो तो दोस्तों सब लोग मजे से खा रहे हैं तो दोस्तों अभी हम गाउ में आये हैं सवी पीने के लिए तो चलिए हम सब के घर चलते हैं सवी पीने के लिए आज मैं सुबा से कुछ नहीं खाया हूँ इसलिए चलो हम पहले सवी से सुरुआत करते हैं तो दोस्तों हम लोग से खाके उस घर से आ चुके हैं और वहां पे जहां पे हम गए थे वहां पे चोला समोसा अंडा बहुत सारी चीज बने हुए थे और खाके बहुत ही जादा मज़ा आ गया मेरे साथ मेरा चोटा भाई भी था और मेरा एक दोस्त भी था वह लोग तो इतना खानी है थे कि वह लोग का पेटी भर गया था तो वह बोले कि अब चलो चलते हैं तो दोस्तों आज पूरे गाउं में घूम के बहुत ही जादा मज़ा आ गया और मैं बहुत जगा से में भी खाया और मेरा पेट पूरा भर चुका है अब मैं कुछ भी नहीं खा सकता हूं तो दोस्तों इंशालला आप भी इसी तरह एद मना रहे होंगे तो हम मिलेंगे एक